पिछले एपिसोड के एंड तक हमने देखा सुजैन किसी दूसरे वर्ल्ड की तरफ पहुंच जाती है जहां पर उसे सिस्टम की पावर मिलती है और साथ में उसे पता चलता है उसके अंदर जो अंगूठी है इसके अंदर एआई की पावर है। इसकी मदद से ये उस वर्ल्ड के अंदर काफी ज़्यादा सर्वाइव करती है, जहाँ पर इसकी मुलाकात इसके मास्टर से होती है जो कि इसे इसके पास से रूबरू कराता है, उस पास से जो कि तब होता जब शेन को इस वर्ल्ड के बारे में कुछ खास पता नहीं था। सुजैन को ये सब समझ में तो आ चुका है लेकिन उसकी नॉलेज पूरी तरह से अधूरी है। उसे ये नहीं पता कि शेन खुद भी ये सब कुछ जानता है। सुजैन को केवल इतना समझ में आया कि शेन किसी से मरने वाला है और उसे बचाना जरूरी है। इसी से सुजैन वापस से ह्यूमन वर्ल्ड के अंदर आने के बाद में अपने रोबोट को शेन के पास में छोड़ देती है और फिर वापस से इस दूसरे cultivation वर्ल्ड के अंदर आ जाती है। यहाँ पर शेन को भी सुजैन का ये जो भी इशारा होता है ये सब कुछ समझ में नहीं आता, वो भी अपने cultivation काम में लग जाता है। सुजैन ने जाने से पहले शेन को एक स्क्रॉल दिया था, उसी की मदद से शेन अपना cultivation करता है। सेम इसी टाइम पर ओटलंका एम्पायर के अंदर भी कुछ छोटी मोटी चीजें चल रही होती है। वहाँ पर एक मॉन्स्टर का अटैक होता है जो कि बड़ी आसानी से रोक दिया जाता है। इसी तरह से एक ही टाइम पर कई सारी चीज होने के बाद में हम वुक्सी एम्पायर का सीन देखते हैं जहाँ पर ये सारी रस्में वगैरह चल रही है। आज यहाँ पर सारे रीति रिवाजों को फॉलो करते हुए इस क्वीन को फुक्सी एम्पायर की प्योर रानी बनाया जाएगा और इसके पास में फुक्सी एम्पायर की पूरी पावर आ जाएगी। जब क्वीन इस सारे प्रोसेस को फॉलो कर रही होती है इसी टाइम पर शेन, यीफिली और जेंगाओ दूर से सब कुछ देख रहे होते हैं। यीफिली बोलने लगता है यहाँ पर ये सब क्या हो रहा है, मुझे लगा था यहाँ पर काफी सारी भीड़ होगी, पूरी फुक्सी एम्पायर यहाँ पर इस समारोह को देखने के लिए आएगा। जेंगाओ बोलता है यहाँ पर कोई भी नहीं आया है क्योंकि एम्प्रेस एक लेडी है। अभी हाल ही में फुक्सी एम्पायर ने अपने एम्परर को खोया है, अब वो किसी भी हाल में ये एक्सेप्ट नहीं कर सकते कि उनकी नई एम्परर एक लड़की है। इन कहता है हाँ तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, भले ही यहाँ के लोग इसकी उनको काफी लंबे टाइम से देखते आ रहे हैं, इनके ऊपर काफी भरोसा करते हैं, लेकिन बिल्कुल भी एम्परर एम्परर के तौर पर इन्हें नहीं देखना चाहते। यहाँ पे सब कुछ ठीक होने के अंदर काफी लंबा टाइम लगेगा। जेंगा बोलता है तुम्हें क्या लगता है इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? शेन कहता है फिलहाल कुछ नहीं, हम कुछ भी नहीं करेंगे, ये सब कुछ इनका आपसी मामला है, ये लोग संभाल सकते हैं। इसी टाइम पर गॉडेस जस्टिस इस जगह पहुंच जाती है और शेन से कहने लगती है शेन एक बहुत बड़ी गड़बड़ हो चुकी है, अभी भी दिखाई दिया है मॉन्स्टर्स की एक बहुत बड़ी सेना ने कहीं पर अटैक कर दिया है। इस बार जो मॉन्स्टर अटैक कर रहे हैं ये हमेशा से काफी ज्यादा अलग है, इनका साइज काफी ज्यादा बड़ा है। ये कहते हुए गॉडेस जस्टिस उस जगह पर एक स्क्रीन लेवल करती है जिसके दिखाई देता है मॉन्स्टर्स काफी सारे हैं और उनके साथ में इनका एक लीडर भी है जो कि इन सभी से कहने लगता है हमें जल्दी से मेजर सिटीज के ऊपर अटैक करके और अपने कब्जे में लेना होगा, इससे पहले कि ह्यूमंस को हमारे एग्जिस्टेंस का पता पड़े हम काफी सारे ह्यूमंस को खत्म कर चुके होंगे और काफी बड़े एरिया को अपने कब्जे में ले चुके होंगे। इन्हें देखकर शिन कहता है हाँ आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये सब के सब काफी ताकतवर है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था इस जगह पर काफी सारे हेल्प बिलोंग करते हैं, उन्हीं में से किसी हेल्प के हेल्प से ये सारे यहाँ पर आए। यूफली कहता है ये लोग यहाँ पर कहीं से भी आए हो, अभी फिलहाल के लिए हमें इससे फाइट करनी है, कोई तरीका बताओ हम किस तरीके से इन सभी से फाइट करें। तभी येंगा को इस जगह पर कुछ चेंजेस फील होते हैं, उन सभी से कहता है यहाँ के स्पेस के अंदर कुछ चेंज हुआ है, जरूर से कुछ गड़बड़ है। जेंगाओ के इतना कहने के साथ ही वहाँ पर एक ब्लैक होल ओपन हो जाता है जिसके अंदर से एक ब्लैक रंग का कॉफिन बाहर निकलता है। बाहर निकलने के साथ ही ओपन हो जाता है, उस कॉफिन के अंदर से एक बहुत ताकतवर मॉन्स्टर बाहर निकला है। इसे देखकर येंगाओ कहता है ये मॉन्स्टर किस तरीके का है? शेन कहता है ये बहुत ताकतवर मॉन्स्टर है, ये चेलोटिक एरा से बिलोंग करता है।
और मैं देख पा रहा हूँ ये मॉन्स्टर भी काफी ताकतवर है, इसकी पावर किस नॉर्मल जायंट से थोड़ी ज्यादा है। पर सभी मॉन्स्टर की तरह ये मॉन्स्टर भी जरूर चिल्लाना शुरू कर देता है। शेन कहता है ये मॉन्स्टर जरूर से किसी न किसी दर्द में है, इसे किसी तरह की पनिशमेंट दी गई है, अगर हम इसकी मदद करते हैं तो हो सकता है ये शांत हो जाए, इसके बाद में सब ठीक हो जाएगा। मैंने इस पूरे एरिया को स्कैन कर लिया है, यहाँ पर ये इकलौता मॉन्स्टर है, इसलिए इसे फाइट करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। तभी डिफेंस काउंसिल का ये बंदा सारे इल्जाम वोल्ना के ऊपर लगाने की कोशिश करता है। वो उसे कहता है क्वीन ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हो रहा है, तुम फुक्सी एम्पायर की एम्पायर नहीं बन सकती, लेकिन फिर भी जबरदस्ती तुमने ताज पहन लिया है, इस वजह से हमारे गॉड्स हमें सजा दे रहे हैं। इस डेविल को यहाँ पे भेजकर ये यहाँ पर आकर हम सभी को खत्म कर देगा। ये कहते हुए सोच रहा होता है मैं किसी भी तरीके से पूरे वर्ल्ड के सामने आज प्रूफ कर दूंगा कि तुम हमारी रानी बनने के लायक नहीं हो। इस बंदे को रोकने के लिए वोलनाई को सपोर्टर्स भी आगे बढ़ता है। वो कहने लगता है ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है, हमारी क्वीन काफी शानदार है, वो हमेशा हमारा भला चाहती है, उनकी वजह से ऐसा नहीं हो सकता कि ये मॉन्स्टर हम पर अटैक करने के लिए आ जाए या फिर हमारे गॉड्स हमसे नाराज हो जाए। लेकिन हाँ ये बात भी सच है कि मॉन्स्टर हम पर अटैक करने के लिए आया है, इसलिए हम ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते। शेन यहाँ पर इन लोगों की ये हरकतें देखकर सोचने लगता है ये लोग कितना ज़्यादा घटिया है, इनकी सिटी के ऊपर इतने खतरनाक मॉन्स्टर ने अटैक कर दिया है, इसके बावजूद भी आपस में कॉन्फ्लिक्ट के अंदर लगे हुए हैं। ये इसको एक मौके की तरह ले रहे हैं जिस तरीके से ये फुक्सी एम्पायर क्वीन को उसी गद्दी से हटा सके। ये सच में इन लोगों का काफी घटिया मूव है जो कि इस टाइम पर यूज नहीं किया जाना चाहिए था। फिर शेन येंगाओ से बोलता है येंगाओ तुम्हें मदद करनी होगी, तुम्हें पता तो होगा ही ये लोग दो तरह के गॉड्स को मानते हैं, एक है गॉड ऑफ ब्लैक क्रो और दूसरा है गॉड ऑफ डॉग। जेंगाओ बोलता है हाँ मुझे पता है, लेकिन तुम इसके साथ में करने क्या वाले हो। शेन कहता है मैं इन गॉड्स को यहाँ पर लेके आने वाला हूँ, तुम्हें बस मेरी मदद करनी होगी, जहाँ पर सभी लोग के सामने हम एक शानदार चाल खेलेंगे, जिसके बाद इन लोगों के बीच में ये जो भी कॉन्फ्लिक्ट है ये पूरी तरह से दब जाएगा। इसी टाइम पर क्वीन वोलना भी इस बहस के अंदर कूद जाती है। वो इस मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के बंदे से बोलने लगती है आज तुम चाहे कुछ भी कह लो, यहाँ पर जो होना है वो होकर ही रहेगा, पूरा वर्ल्ड चाहे नष्ट हो जाए, सारी तरफ से मॉन्स्टर का अटैक हो जाए, लेकिन गद्दी तो मेरे ऊपर ही आएगी, मैं फुक्सी एम्पायर क्वीन बन के रहूंगी और आज ही यहाँ पर जो प्रोसेस चल रही है उसे हम कंप्लीट करके रहेंगे। और रही बात तुम्हारी, तो तुमने मेरी काबिलियत के ऊपर शक कर कर एक बहुत बड़ी गड़बड़ की है, इसकी तुम्हें सजा मिलेगी, लेकिन मैं बिल्कुल भी तुम्हारी तरह नहीं हूँ कि इतने बड़े प्रॉब्लम के साथ में तुम्हें सजा देने की कोशिश करूँ। अभी फिलहाल के लिए मैं सभी लोग को बचाऊंगी, यहाँ पर जितने भी लोग हैं उन सभी को प्रोटेक्ट करना मेरी जिम्मेदारी है। मैं वादा करती हूँ जब तक यहाँ पर मैं हूँ यहाँ पर किसी को भी कुछ भी नहीं होगा। मैं फुक्सी एम्पायर के सभी लोगों को अच्छी तरह से प्रोटेक्ट करूंगी। वोलना के इतना कहने के साथ ही एक चमकता हुआ कौवा इस जगह पर आ जाता है। इन सभी लोग के बीच में से होता हुआ सीधे इस क्वीन की तरफ बढ़ने लगता है। इसे देखकर ये लोग बोलने लगते हैं देखो ये तो गॉड ऑफ क्रो है, ये यहाँ पर अपने सिंबल के रूप में आए हैं। तभी वो क्रो वोलना के कंधे पर ही बैठ जाता है। इसे देखकर वोलना के सपोर्टर बोलने लगता है देखा तुम सबने वोलना कितनी शानदार है, क्वीन वोलना को गॉड ऑफ क्रो भी सपोर्ट कर रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का ये बंदा अभी भी उसे नीचे दिखाने की कोशिश करता है। वो कहता है नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, ये गॉड ऑफ क्रो नहीं है, ये केवल कोई बेकार सी ट्रिक है जो कि यहाँ पर यूज की जा रही है हमें गुमराह करने के लिए, क्योंकि गॉड ऑफ क्रो तो यहाँ पर आ चुके हैं, लेकिन अभी भी ये मॉन्स्टर भी यहीं पर ही है और ये मॉन्स्टर कभी भी हम पर अटैक करके हम सभी को खत्म कर देगा, यानी कि इसका मतलब हम अभी भी प्रोटेक्ट नहीं है। तभी शेन धीरे से वोलना से कहता है वोलना ये मैं हूँ गु कुंचन, मुझे आपकी मदद करने दीजिए, जैसा मैं कहता हूँ वैसा करती जाइए, उसके बाद में सब ठीक हो जाएगा।
बस आपको मेरी चाल कंटिन्यू करना है। ये सुनकर बोलना शिन की चाल समझ जाती है। वो तुरंत ही उसे अपने हाथ से उठाकर उसे बोलने लगती है, मेरे गार्डियन प्लीज मेरी मदद कीजिए, हमारे ऊपर एक बहुत बड़ा खतरा आया है, इस खतरे से निपटने के लिए हमें आपकी पावर की जरूरत है। ये सुनने के साथ ही वो बहुत जोर से हवा में उछलता है, उसके अंदर से एक बहुत तेज लाइट बाहर निकलती है। इसी लाइट के साथ में वो वापस से ह्यूमन फॉर्म में आ जाता है। ये गु कुन चैन है जिसने अपने चेहरे पर मास्क लगा रखा है ताकि वो सबके सामने ये दिखा सके कि वो एक गॉड है। फिर वो वोलना से बोलता है, वोलना मैं तुमसे काफी ज़्यादा खुश हूँ, तुमने इस एम्पायर को काफी ज़्यादा चलाया है और मुझे तुमसे पूरी उम्मीद है आगे भी फुक्सी एम्पायर को तुम काफी ज़्यादा चला सकती हो। अब तक जितने भी एम्पायर हुए हैं तुम सभी में से सबसे ताकतवर होगी। अब क्योंकि तुम फुक्सी एम्पायर की नई क्वीन हो तो तुम मेरी भी क्वीन हो, बताओ मेरे लिए क्या ऑर्डर है। वोलना सर झुकाते हुए बोलती है, प्लीज आगे बढ़िए और इस मॉन्स्टर को खत्म कीजिए, ये यहाँ पर हम पर अटैक करने के लिए आया है। ये सुनते ही शेन ठीक ही बोलकर तेजी से इस मॉन्स्टर की तरफ बढ़ने लगता है और उसके पास में आकर इसके ऊपर बहुत तेज अटैक करता है। मॉन्स्टर यहाँ पर एक सेकंड भी शेन से टिक नहीं पाता और शेन के एक अटैक के अंदर पूरी तरह ढेर हो जाता है। शेन की इस पावर को देखकर ये फिली और येंगाओ भी काफी चौंके हुए होते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का ये बंदा भी ये मानने के लिए मजबूर हो जाता है कि शेन असल में वही बंदा है जिसे गॉड्स ने अपने मैसेंजर के रूप में भेजा है। फिर शेन वोलना के पास में आकर उसे कहने लगता है कि इसके आगे कोई ऑर्डर है। वोलना कहती है, नहीं फिलहाल के लिए कुछ भी नहीं है, लेकिन मुझे एक जानकारी चाहिए थी। अगर मेरे पूरी फुक्सी एम्पायर के अंदर कोई आगे बढ़कर मुझसे बगावत करने की कोशिश करे और ये कहे कि मैं एम्पायर बनने के लायक नहीं हूँ तो उसके साथ में क्या करना चाहिए। ये कहते हुए वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के इस बंदी की तरफ इशारा कर रही होती है जो कब्जा डर जाता है और कहने लगता है, नहीं नहीं मैं ऐसा कुछ भी नहीं कर रहा था। तभी शेन एकदम से इसके पीछे आता है और फिर कहता है, उस तरह के इंसान को एक ही बार में खत्म कर देना चाहिए। ये कहते शेन अपनी तलवार से इसी गर्दन को इसकी बॉडी से अलग कर देता है, इस बंदे की डेथ हो जाती है। वोलना कहती है, आपकी मदद का फिर से शुक्रिया, अगर मुझे आज के बाद में कभी भी आपकी मदद की जरूरत होगी तो मैं जरूर से आपको बुला लूंगी। शेन कहता है, हाँ बिल्कुल, आप कभी भी मुझे बुला सकती है। ये कहते शेन वापस से इस क्रो के फॉर्म में आ जाता है। वोलना यह मुझे सभी लोगों से कहने लगती है, अब आप सभी को पता चल चुका होगा मैं कौन हूँ। मैं हूँ आप लोगों की क्वीन वोलना, जिसे गॉड्स तो सपोर्ट करते हैं, गॉड ऑफ क्रो मेरी बात को मान रहे हैं। इसी वजह से अब मेरे पास में पूरी राइट है फुक्सी एम्पायर की नई क्वीन बनने के लिए। मुझे नहीं लगता अब यहाँ पर कोई ऐसा मौजूद है जो कि ये कह सके कि मैं क्वीन बनने के लायक नहीं हूँ। अगर किसी को किसी भी तरह की दिक्कत है तो सामने आ सकता है, लेकिन वो सामने आकर भी दोबारा कभी दिखाई नहीं देगा। फुक्सी एम्पायर की क्वीन तो मैं बन के ही रहूंगी। ये सुनकर इस जगह पर वो लंग जितने भी हेटर्स होते हैं उनमें से किसी के अंदर हिम्मत नहीं होती कि वो आगे बढ़कर उसे कुछ भी कह सके। येंगा सोचने लगता है काफी शानदार था, इस एक्ट के बाद में अब कोई भी वोलना के खिलाफ कुछ भी नहीं कर पाएगा। यहाँ से हम ओटलंका एम्पायर का सीन देखते हैं जहाँ पर एस्मोडियस ये वही बंदा है जिसे मास्क लेडी ने इसको बुलाया था। ये आराम से एक पूल के अंदर लेटा हुआ है जिसमें चारों तरफ खून ही खून है। जहाँ पर इसको जो भी प्रोसेस करनी थी वो सारी कंप्लीट हो गई है, यानी इसने हजारों लोगों को मार दिया है। यहाँ बैठे हुए ये इस मास्क लेडी से बोलने लगता है, तुमने काफी अच्छा काम किया, जितने भी लोगों को आज हमने मारा वो सबके सब काफी पावरफुल थे, उनकी cultivation एनर्जी मेरी बॉडी के अंदर आ रही है, लेकिन ये भी काफी नहीं है, मुझे थोड़ी सी और एनर्जी चाहिए जो कि जल्दी पूरी हो जाएगी।
मास्क लेडी बोलती है, एस्मोडियस आप जितनी भी चाहे उतनी पावर को अब्जॉर्ब कर सकते हैं, लेकिन मेरा केवल एक सवाल था, इस सारी पावर को अब्जॉर्ब करने के बाद में क्या आप इसका यूज मुझे प्रोटेक्ट करने के लिए करेंगे? एस्मोडियस कहता है, हाँ बिल्कुल, मेरे पास में ये स्पेशल कार्ड है, इस कार्ड को तुम हमेशा अपने पास में रखना, जब कभी भी तुम किसी प्रॉब्लम में होगी ये अपने आप ही एक्टिवेट हो जाएगा और तुम्हारे पास में मदद पहुंच जाएगी। ये सुनकर मास्क लेडी काफी खुश जाती है। वो तुरंत ही उस कार्ड को लेते हुए एस्मोडियस से उसके लिए thank you बोलने लगती है। इसकी कुछ देर बाद में हम इस मास्क लेडी को इस दूसरे बंदे के साथ में देखते हैं। इसका नाम हुट है। ये सामने की तरफ एक स्क्रीन पे देखते हुए कहने लगता है, ये क्या हो रहा है यहाँ पर, ये बंदा कैसे? असल में ये लोग यहाँ पर फुक्सी एम्पायर की सेरेमनी का सीन देख रहे होते हैं, जहाँ पर इन्हें गु कुंचन दिखाई देता है। वहाँ पर फुक्सी एम्पायर में सभी लोग इसे गौर समझ रहे थे, लेकिन हुट तुरंत ही इसे पहचान जाता है क्योंकि हुट की साथ में फाइट हुई थी और शेन ने उस टाइम पर इसी स्वॉर्ड का यूज किया था। इसके बाद में ये मास्क लेडी भी शेन को पहचान जाती है क्योंकि शेन इससे भी एक बार फाइट कर चुका है। इसे देखकर वो कहने लगती है, अब लगता है टाइम हो चुका है फुक्सी एम्पायर में खुद से जाने का, वहां जाकर हम पता करेंगे वहां पर चल क्या रहा है और ये लड़का क्यों फुक्सी एम्पायर की इतनी मदद कर रहा है। यहाँ से हम फुक्सी एम्पायर का सीन देखते हैं। ये लेडी यहाँ पहुंच चुकी है और सीधे क्वीन के सामने खड़ी है। ये उसे कहने लगती है, मेरे बारे में तो आप जानती ही होंगी, मैं ओटलंका एम्पायर से बिलोंग करती हूँ और यहाँ पर इस सेरेमनी को अटेंड करने के लिए आई हूँ। क्वीन बोलती है, हाँ मैं बिल्कुल जानती हूँ, तुम एम्पायर की खास नौकरानी हो और इस टाइम पर पूरे ओटलंका एम्पायर को तुम ही संभाल रही हो, इसके अलावा तुम्हारा कुछ खास ओहदा नहीं है। लेडी कहती है, मैं क्या हूँ वो तो आपको जल्दी पता चल जाएगा, लेकिन फिलहाल मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट बात करना चाहती हूँ। ये बात अगर अकेले में हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आपको डर ना लग रहा हो कि मैं आपको जान से मार दूंगी तब तो आप मेरे साथ में मीटिंग के लिए एक अकेले रूप में आ जाएं। तभी शेन धीरे से क्वीन से कहता है, आप इसके साथ चली जाइए, चिंता मत कीजिए, यहाँ पर मैं हूँ, मैं सब संभाल लूंगा। शेन की बात सुनकर ये क्वीन मान जाती है और इसको लेकर अपने साथ में एक गार्डन में आ जाती है, जहाँ पर ये दोनों बीचों बीच खड़े होते हैं और दोनों तरफ इनके साथ के लोग होते हैं। यहाँ बीच में खड़ी होकर ये लेडी कहने लगती है, वोलना मैंने देखा था तुम्हारे पास में एक अजीब सा क्रो आया था, लेकिन उस क्रो के अंदर कोई भी खास बात नहीं है, ना तो वो गौरव कोई मैसेंजर है और ना ही जो तुम समझ रही हो वो है। वो असल में एक इंसान है, एक बहुत बड़ा चोर जिसने हमारी कंट्री के ऊपर अटैक किया था और हमारी एक बहुत ही बड़ी चीज चुरा ली थी। हम चाहते हैं उस चीज को हमारे हवाले कर दिया जाए, इसके बदले में मैं तुम्हारे साथ में कभी भी रूड बिहेव नहीं करूंगी। तुम्हें पूरी तरीके से ओटलंका एम्पायर का सपोर्ट मिलेगा और इसके अलावा तुम्हारा फुक्सी एम्पायर हमेशा हमेशा के लिए हमसे सेफ हो जाएगा। ये कहते हुए ये लेडी लगातार क्वीन को मारने के बारे में सोच रही होती है क्योंकि वो उसके एकदम पास में खड़ी हुई है और अगर ये किसी तरह से क्वीन को मार देती है तो फुक्सी एम्पायर पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। पहले ही उसने एम्पायर खो दिया है और अगर क्वीन भी खो दे। लेडी आई कहती है, इसके अलावा हमारे ओटलंका एम्पायर को तुम्हारे फुक्सी एम्पायर के काफी सारे रिसोर्स की जरूरत है, हम तुम्हारे काफी अच्छे इंपोर्टर बन सकते हैं, तुम्हें इससे काफी ज्यादा प्रॉफिट होगा। क्वीन बोलती है, एक मिनट, तुम्हारा ओटलंका एम्पायर से कोई भी रिलेशन नहीं है, तुम वहाँ की कोई क्वीन वगैरह नहीं हो जो कि उसकी तरफ से कोई भी तरह का डिसीजन ले सको। वहाँ की क्वीन एमा है, एमा ही आगे डिसीजन लेगी। तुम ये खुद से नहीं कर सकती कि तुम किस कंट्री को अपना पार्टनर बना रही हो, क्योंकि इसका अधिकार केवल रॉयल फैमिली को होता है। ये सुनकर वो लेडी आगे बोलती है, तो फिर ठीक है, ये तुम मान लेते हैं, लेकिन जैसा मैंने पहले कहा था कि तुम्हारी कंट्री के अंदर मेरा असिस्टेंट छुपा हुआ है, एक बंदा था जिसने मुझे मारने की कोशिश की थी, वही क्रो का रूप लेकर तुम्हारे पास में आया था, मुझे वो बंदा चाहिए, उसे जल्दी से मेरे हवाले कर दिया जाए और सबके सामने यह बात बताई जाए कि वो कोई बहरूपिया था। क्वीन बोलती है, नहीं बिल्कुल भी नहीं, तुम जानती हो तुमने कितनी बड़ी गड़बड़ की है, वो क्रो हमारे रिलीजन से बिलोंग करता है। हमारे रिलीजन के अंदर दो मेन गॉड है, उनमें से वो एक है। उनके ऊपर इस तरह का इल्जाम लगाने के बदले में मैं तुम्हें लाइफ टाइम के लिए हमारी फुक्सी एम्पायर के अंदर कैद रख सकती हूँ। अब ये सुनकर इस लड़की का गुस्सा कब ज़्यादा बढ़ जाता है। ये कहने लगती है, मैं ही पागल थी जो इतने लंबे टाइम से तुमसे बात करने की कोशिश करी थी, लेकिन तुम तो बात करने के काबिल नहीं हो। तुम्हें सीधे सीधे मुझे मार के हटाना होगा। तुम्हें खत्म करने के बाद में ये पूरा फुक्सी एम्पायर मेरा होगा और वो सेसियन भी मेरे कब्जे में होगा। ये कहने के साथ ही इस लड़की की बॉडी के अंदर से काफी तेजी से कल्चर एनर्जी बाहर निकलती है। इसे देखने के साथ शेन, येंगाओ और ये फिली तीनों उसके ऊपर अटैक कर देते हैं। शेन अपनी स्वॉर्ड से इस लड़की के ऊपर अटैक करते हुए कहता है, यहाँ पर अगर कोई मरेगा तो वो तुम होगी, तुमने ये गलती कर दी। इसी टाइम पर इस लड़की की नजर शेन की तलवार के ऊपर पड़ जाती है। ये तुरंत समझ जाती है कि शेन ही वो इंसान है जो कि क्रो के फॉर्म में था और इनकी सिटी के अंदर घुसा था। शेन को देखने के साथ ही ये लेडी अपनी पावर को एक्टिवेट कर देती है। उसके पास में जो कार्ड होता है उससे एक्टिवेट होने के साथ वहां पर एक अजीब सी घड़ी सी दिखाई देने लगती है। असल में यहाँ पर इस लेडी ने उस कार्ड को एक्टिवेट कर दिया है जो कि उस डेविल ने इसे दिया था। इसके एक्टिवेट होने के साथ ही शेन और बाकी सबकी बॉडी पूरी तरह से फ्रीज हो जाती है। हुड कहने लगता है, ये क्या हुआ, ये सबके सब रुक कैसे गए? लेडी कहती है, उस कार्ड के ऊपर ध्यान से देखो, उसके ऊपर लिखा हुआ है पांच सेकंड तक इनमें से कोई मूव नहीं कर पाएगा, केवल ये पांच सेकंड ही काफी है इस फाइट को हमारे पक्ष में करने के लिए। यहाँ पर सबसे पहले ये लड़का मरेगा जिसने मुझे मारने की कोशिश की थी। ये कहते हुए लेडी अपनी पूरी पावर से शेन के ऊपर अटैक कर देती है। शेन के पास से एक अजीब सा स्क्रॉल बाहर निकलता है जो कि इस अटैक को ब्लॉक कर लेता है। शेन खुद तो बिल्कुल मूव नहीं कर पा रहा, लेकिन अटैक को ब्लॉक कर पा रहा है। यहाँ पर असल में शेन के पास में एक स्पेशल स्किल है जो कि शेन को किसी भी फेटल ब्लो से बचा सकती है। इसी के साथ ही धीरे धीरे वो पांच सेकंड कम होने लगते हैं। लेडी तो लगातार अपने अटैक के अंदर अपनी पावर लगाती जा रही है, इसलिए वो और किसी तरीके से शेन के ऊपर अटैक नहीं कर पाती। पीछे की साइड में हुड कुछ तो सोचने लगता है कि अब उससे आगे बढ़कर शेन के ऊपर अटैक करना चाहिए, लेकिन तभी उसे याद आता है कि किस तरीके से इस लेडी की वजह से उसके भाई की डेथ हुई थी। यहाँ पर हुड के भाई का नाम इवान है और इवान वही बंदा है जिसकी बॉडी को इस लेडी ने उस जिब्र को लाने के लिए सेक्रीफाइस करा दिया था। ये याद आने के साथ में हुड डिसाइड करता है कि वो बिल्कुल भी इस लड़की की मदद करने की कोशिश नहीं करेगा और जो जैसे चल रहा है वैसे चलने देगा। इसी के साथ ये पांच सेकंड पूरे हो जाते हैं। शेन, यी फिली और जेंगाओ तीनों एक साथ इस लेडी के ऊपर अटैक कर देते हैं। ये लेडी तेजी से पीछे हटते हुए अपने साथी हुड से बोलने लगती है, जल्दी यहाँ पर आओ, मेरी मदद करो। हुड कहता है, नहीं बिल्कुल भी नहीं, तुम्हारी वजह से मेरे भाई की डेथ हुई थी, वो तुम्हारा कितना ज़्यादा वफादार था, तुम्हारे लिए अपनी जान देने के लिए तैयार था, लेकिन तुमने ऐसे बेकार काम के लिए उसकी लाइफ सेक्रीफाइस करा दी। अब यहाँ पर मैं बिल्कुल भी तुम्हारे सपोर्ट में नहीं हूँ, आगे जो कुछ भी करना है वो तुम्हें खुद ही करना है, मैं इस फाइट के अंदर तुम्हारे साथ में शामिल नहीं होऊंगा। ये सुनकर अब इस लेडी को अपने साथी हुड के ऊपर गुस्सा आने लगता है। शेन तेजी से इसके पीछे आकर इसे बोलता है, अब तो तुम्हारे साथी तुम्हें गद्दारी देने लगे हैं, इसका मतलब अब तुम्हारे मरने का टाइम हो चुका है। ये तो शेन अपने वेपन को इसकी पीठ में घुसा देता है। शेन के इस अटैक के बाद में फाइनली इस लड़की की डेथ होती है। इसे जीने पड़ा हुआ देखकर शेन कहने लगता है, अच्छा हुआ मेरे पास वो स्क्रॉल था जो कि एमा ने मुझे दिया था, उसने मुझे यहाँ प्रोटेक्ट कर लिया, लेकिन मुझे एक चीज समझ में नहीं आ रही है, एमा के पास में इतना ताकत तो स्क्रॉल कैसे, वो इस टाइम पर है कहाँ पर? तभी यंगाओ शेन के पास में आता है और उसे कहने लगता है, शेन अब इसे क्या करना है, ये भी मर गई, ये तो बहुत शानदार हुआ, कितनी ताकतवर थी, इसके बारे में मैंने काफी कुछ सुना था, अब फाइनली हमने इसे मार दिया है। शेन कहता है, हाँ तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, इसे मारना हमारे लिए एक बड़ा स्टेप हो सकता है। तभी ये फिली इस बंदे हुड के ऊपर अपनी तलवार रखते हुए बाकियों से कहने लगता है, इसका क्या करना है, क्या हम इसे भी मार दें?
शेन कहता है नहीं, हम इसे मारेंगे नहीं, इसने इस फाइट के अंदर हमें सपोर्ट करने की कोशिश की, इसलिए हमें भी इसे मौका देना चाहिए। क्वीन कहती है हाँ हुट, तुमने हमें मदद करने की कोशिश की, इस वजह से हम तुम्हें एक मौका देते हैं। हमने तुम्हारी फैमिली की वफादारी के बारे में काफी कुछ सुना है, तुम लोग काफी लंबे टाइम से ओटलंका एम्पायर की खिदमत में रहे हो। अब हम चाहते हैं तुम अपनी पक्ष को खुद से चुनो। ओटलंका एम्पायर है क्या, तुम्हें समझना चाहिए। ओटलंका एम्पायर वो जगह नहीं है, ना ही वहाँ पर राज करने वाले लोग हैं। ओटलंका एम्पायर है वहाँ की रॉयल फैमिली और वहाँ पर रहने वाले सभी लोग, इसलिए तुम्हें उस पक्ष को सपोर्ट करना चाहिए जो कि वहाँ के लोगों के लिए फायदेमंद हो। तुम्हें एमा को सपोर्ट करना चाहिए, एमा ही उस ओटलंका एम्पायर की अगली रानी बनेगी। तुम इस बारे में क्या सोचते हो? हुड कहता है अभी मैंने कुछ सोचा नहीं है। क्वीन कहती है जल्दी से सोच लो, तुम्हारे पास में काफी टाइम है। एक बात को अच्छी तरह ध्यान रखना, अब जो तुम्हारी चॉइस होगी वही तुम्हारा फ्यूचर डिसाइड करेगी। ये सुनकर हुड वहां जाने लगता है और जाते हुए आखिरी में कहता है मैं जल्द ही अपना सिलेक्शन कर लूंगा। हुड के यहाँ जाने के बाद में क्वीन येंगाओ और बाकी सभी तारीफ करने लगती है। वो इन सबसे कहती है तुमने काफी शानदार काम किया, तुमने जिस तरीके से इस लेडी को हराया वो काफी शानदार था। येंगाओ आगे बढ़कर इस सबके लिए थैंक यू कहता है। यहाँ से हम ओटलंका एम्पायर का सीन देखते हैं जहाँ पर ये बंदा आराम से बैठा हुआ है और इसको जो भी प्रोसेस करनी थी वो सारी कंप्लीट हो चुकी है। ह्यूमंस के ब्लड से इसे काफी ज्यादा एनर्जी मिल चुकी है। तभी इसके पास जो कार्ड होता है उसके अंदर कुछ से रिएक्शन होने लगता है, ये एकदम से टूट जाता है। इसे देखकर इस समझ में आता है कि उस लेडी की डेथ हो चुकी है और इसने उसे जो कार्ड दिया था वो कार्ड भी इसे बचा नहीं पाया है। ये पता चलने पर ये कहने लगता है ये तो काफी बुरा हुआ, उस लेडी के सोल को मैं अपनी बॉडी के अंदर अब्जॉर्ब करना चाहता था, वो काफी ज्यादा पावरफुल थी। अब मुझे पूरे वर्ल्ड के अंदर उस लेडी के सोल को ढूंढना होगा। लेकिन चलो अच्छी बात है, इन सारे ह्यूमंस के ब्लड को अब्जॉर्ब करने के बाद में मेरी एनर्जी काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। मैं सबसे पहले उस लेडी के सोल को ढूंढूंगा और फिर तुरंत ही इस वर्ल्ड से बाहर निकलूंगा। यहाँ से हम दूसरी जगह का सीन देखते हैं। ये वो जगह है जहाँ पर इस लेडी की बॉडी पड़ी हुई है और इसके अंदर से इसकी सोल बाहर निकलती है। ये बाहर निकलते ही खुद की बॉडी को देखते हुए कहती है तो फिर यानी कि मैं मर चुकी हूँ। इसके साथ ही ये आदमी इस जगह पहुंच जाता है और कहने लगता है तो तुम मर गई, अब तुम्हारी सोल मेरे साथ में आएगी, जल्दी से मेरे साथ में चेरोटिक वर्ल्ड के अंदर चलो, वहां पर तुम्हारा काफी लंबे टाइम से इंतजार हो रहा है। लेडी कहती है ऐसे ही मैं ऐसे नहीं जाना चाहती, इस वर्ल्ड के अंदर मैं कुछ बड़ा करना चाहती हूँ, एटलीस्ट मैं चाहती हूँ मैं उस इंसान को मार पाऊँ जिसने मुझे मारा है, तो प्लीज मेरा बदला लो। इसके बदले में तुम्हें जो कोई कीमत चाहिए वो मैं चुकाने के लिए तैयार हूँ। जी डेविल एस्मोडियस कहता है तुम मुझे क्या ही दे सकती हो, तुम तो पहले ही मर चुकी हो, तुम्हारे पास में तुम्हारी सोल के अलावा और कुछ भी नहीं है। लेडी कहने लगती है हाँ तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, मैंने जो कुछ भी कहा प्लीज उसे भूल जाओ, मैं अब बिल्कुल भी अपना बदला लेना नहीं चाहती हूँ। ये सुनकर अब एस्मोडियस हंसने लगता है। वो इस लड़की को पकड़कर गर्दन से हवा में लटका देता है और फिर उसे कहता है तुम्हारी चॉइस अब नहीं चलेगी, तुम्हें वही करना होगा जो कि मैं तुमसे करवाना चाहता हूँ। तुमने अभी भी मुझसे अपना बदला लेने के लिए कहा था, तो मैं तुम्हारा बदला लेने के लिए तैयार हूँ। इसके बदले में तुम्हारी सोल अब से मेरी होगी, तुम मेरी बात को मानोगी। ऐसा करने से दोनों तरफ से मेरा ही फायदा होगा। उस लड़की की सोल को भी मैं अपने कब्जे में ले लूंगा और खुद की पावर को काफी ज्यादा बढ़ा लूंगा। एस्मोडियस के इतना कहने के साथ ही इस जगह पर एक पोर्टल ओपन होता है जिसके अंदर से एक गॉड बाहर निकलता है। ये गॉड ऑफ डेथ है। इस देखकर एस्मोडियस कहने लगता है ये क्या हो रहा है, गॉड ऑफ डेथ इस जगह पर क्यों आए?
गॉड ऑफ डेथ कहता है उसे मेरे हवाले कर दो। उसके तक कहने के साथ ही एस्मोडियस के हाथ में जो सोल होती है वो सीधे उसके हाथ में छूट कर इस गॉड ऑफ डेथ के पास में आ जाती है। यहाँ पर इस गॉड ऑफ डेथ का आना कोई कॉन्सिडेंस नहीं है, ये एक बहुत बड़ा इंपैक्ट है, एक फ्लैशबैक है जो कि अगले एपिसोड में आएगा। थोड़ा सा हिंट देते हुए मैं ये बता देता हूँ, इस सब के पीछे एमा का हाथ है। एमा अपने एक अलग मिशन में निकली हुई है, इसी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। गॉड ऑफ डेथ इस जगह पर एमा की वजह से ही आए हैं, यानी कि इसका मतलब अगले एपिसोड में एक फ्लैशबैक शुरू होने वाला है जिसमें एमा के मिशन को दिखाया जाएगा।